तो दोस्तो आज हम सीखने वाले कि आप इस टैप की पालाट हो कैसे रिपेर कर सकते हो यहाँ आप आप देख पार वह पर तीन पालाट मैं भी घर पे लेके आया हूँ एंड कर्ष्टमर जो है वो डेकोरेशन वाला है उसने बताया कि जो उसका जनरेटर था उसका जो ओल्ट राटोड को शुरू करते है तो सबसे पहला हम क्या करने वाले है इसका जो बैक सैड है यह वाला इसको हम ओपन करेंगे यहां से आपको इस टैप का मदरबोर सभी पालाट में देखने को मिल जाएंगा किसमें आप बड़ा मदरबोर दिया हो रहता है किसमें छोटा मदरब की लगा तो दोस्तों यहां पर आते है हमरी सप्लाई तो दोस्तों सबसे पहले हमको यहां पर चेक करना पड़ेंगा कि यहां पर 24 वोल्ड सप्लाई आ रही कि नहीं आ रही है अगर आ रही होंगी तो हम इसको उपन करके जो मरी पाल सप्लाई उसको रिपैर करने कैसे करना वह भी मैं आपको पुरा बता दूंगा तो मैं इसकी पिं को लगाता हूं सिरीस हे आरे यह एंद हम यहाप सबस्सक्राइब कर लेते तो दोस्तों DC यहाँ पर रहता है तो असको हम रखते 200 यहाँ पर यहाँ पार चेक करते तो यहाँ बहुत को यह यह बहुत आप सकते हो उसके बाद आपको यहां पर नट दिखने को मिल जाता है यहां पर आपको एक नट दिखने को मिल जाता है तो दोस्तों इसमें दो टाइप के आपको नट रहते हैं एक तो आपको नॉर्मन वाला स्कूरूडरावर वाला और दूसरा एलेंक की वाला तो यहां पर कुन सा नट तो आप देख पार होंगे यह हमारे शर्ट को open हो गया यह वाला यह वाला जो रहती हो तो स्कुर्ड तो हमको उपण करना पड़ते है फ्रेम को इसके निचा आमको नट मूड़ा रहता है इसके अपर बैटता है हमाश। यहांर रहता हुपार हो धिनकी में है क ridge सिंग में जो कि से कवर में हाँ यहांपर बैठता है यहां पर अबस् shove लिख्कत के बाद नहीं अगर आपको खोलने में दिख्कत होगी तो आप लोग वसा खोल सकते हूँ तो दोस्तों यहां पर नट लगा हुआ है दिखेंगे ना आपको वैसे से उपर कवरूक भी नट लगा हुआ रहता है तो हमको निकालना नहीं है हम ऐसी अपने पॉसपले क ये के वाला और ये वाला, जोखी हीट से इसके हीट सिंग में लगा हुआ है तो हमको सबसे पहले डोनट को ओपन कर लेना है इस से रही किसे और दोस्तों अभी हम इसको साड़ी मर अख देते आप दोस्तों यहाँ पर आप देख पार होंगे यह इसकी पाउस अपलाई आपको जूम करके आप दिखाता है उसमें क्या फाल्ट है तो दोस्तों यह है इसकी पाउस अपलाई आप देख पार होंगे और कि इतना वोड आउट करते हैं आप देशको यहाँ पर यह लिखा हुए 24 वोड 8 अपयर तो 24 वोड 8 अपयर की हमारी पाउजपलाई है और आप पार्ड नेकलाऴर के लिए, यहां पाप देख पहुँए, लोगरा पहुद इन होती है, यहां पाउट होती है, और हमको सोपकुनिया करना है, पड से स्बसिती है कि आपको बेसिक होना हो न चाहिए, आककी। स्कोर भी पॉस अपला ही हो पालत की उसमें दो सेक्षन होती है एक हमारा primary section एंड दूसरा secondary section जो हमारा secondary section रहता है वह हमारा ट्रान्स्वा में का तू आधा है के बाद यहाँ पर आता है जो कि बहुत लो लगा हुए आपके प्राइमरी सेक्ष्न खराब होती है याने सेकेंडी शेक्सन बहुत ही कम खराब होती है बहुत कम चांस में और खराब होती भी है तो क्या चीज़ खराब होती है तोट लिग पर चीज है आँ सब्लिंक छ fetch और इक विफिर फूट जाता है न आदाइवод जो कि ह待 पर तो क्या होता है जब आँवे वह बिलिंक करना चालू कर देता है जुआ है のınız योट योट है fluctuate होता रहता है आधा होट एक होट होता रहता है बड़ दोस्तो ऐसा अभी तब कोई भी केस देखने को नहीं मुझा जिसकी पावर सप्लाइक हो जो सेकेंड नी सेक्शन यह वाला यह खराब हो 90% केस में क्या होता है जबकि पावर सप्लाइक हो जो प्रामरी सेक्शन है य यह आपहाएं पर देख़़ पारोंगि आपको दो क्या थी तक फूला उगवां और यह वाला जो कि फूले ओने यह फटे ओए आप़ तो धोश्तों यह आप लोग समझ जाओ कि यहां पर कितना हाई उल्टेज आया है आप इसको तो आप चेंज कर सकते हो बड़ इसके साथ दोस्तों आप कोनों की और क्या पर फाल्ट है अब सबसे पहले हमको उपन करना पड़ेंगा उपन कैसे करना दोस्तों यहां पर आप देख पार होगे यहां यहां पार इसको भी निखिक रहा हो यह वाला पट्ट्टी टाइप की जो कि हम्या डाओड को यहां पर दबा के रखिए पंच चरक के रखिए सोन साथना पर जहांने समुछाइर से तंग को सअसल समुत्ता से और भτι म्यूज़ोर से निकालना पर में पर शाथ пыт से पर में चार फिर सब्सका निकाल देते ही यह पोसफा कि बाइल्यू से लिज़ें को शान से भान निकाला देते हैं तेन उसके बाद दोस्तों हमको चेक करना पड़ेंगा इसके डाइवोट को आप देख पारूंगे हमारा डाइवोट है किसमा को चार्जर साती यहां पर स्रीज देखने को मिल जाती डाइवोट की किसमा को इस थाइप का ब्रिज रक्टिफार बना हुआ दिख जाता है जो कि रहता हुआ है वर इसमें दो दीया हुआ है तो हम दोनों का लगा देंगे विकार डुन यह न पर पहला पर रहती है या तौन आप दिख्रेत की बात है है तो यहां पडो देख पारुंगे जो केसका प्रिंट ऊपर से गया यहां प्ड़े देख आप पर positive वाल हमारा 1 है यहाँपर negative वाल हमारा 1 है तो आप 1 भी यहाँपर लगा सकते हो यह अगर आप एक्ष्टा यहाँपर दिया हूंगा तो आप एको नहीं आप लगा सकते हो ठीकिना तो दोस्ता हम इसको लगाने वाले यह वाले कैफिटेटर को आप दे सकते हो जो कि 47 UF 450 वोल्ड का है दे सकते हो यहाँ पर जो कि दोनों सेम वैल्यू का है 47 UF 450 वोल्ड तो हमें दोनों के यहाँ पर लगाएंगे दोनों का positive negativity हम लोग को पता है तो उसे साबसा हम इसको repair करेंगे तो मैंने आप दोनों केफिटेटर को चेंज कर दिया हूँ आप दे सकते हो दोनों का negative वाल एक सेड में दिया हुआ है और positive वाल हमारा एक सेड पर दिया हुआ है तो अब हम इसमें चेक करना वाले हमारी पाव आप दिया हुआ है तो हमको सबसेबल इसको check करना पड़ेंगा और जो हमारा fuse है इसको चेक करना पड़ेंगा तो मैंने मल्टिमेटर को continuity पर सेट कर दिया हूँ और आप बजर के बाद सुन पा रहे होंगे तो सबसेबल हम लोग यहां पर क्या चीज़ चेक करना पड़ेंगा इसके बेन केपेशिटर को जिसको हमने अभी बदले यहां से तो हम यहां पर चेक करते हैं आप को sorting तो नहीं है 765 यहां पर रिडिंग्स हो रहे आप दे सकते हो तरन पलटाने में यहां पर रिडिंग्स हो रही है जबकि यहां पर रिडिंग्स हो रही है जबकि यहां पर रिडिंग्स आके गायब हो जाना चाहिए था बट यहां पर रिडिंग्स हो रही है तो इसका मतलब है हमें को को हम देसकते हुए इस तरीके से यह देख पार हूंगे यहाँ पर तो इतना हमारा हो चुका यहाँ पर इसके बाद दोस्तो हम लोगे हैं आपको क्या चीज़ चेक करना पड़ेंगा इसके मासफेट को अगर दोस्तो हमारी sorting रहती हमारे capacitor में तो जो आप डाइवोड रहता है यह वाला यह आपर खराब होता बट यहाँ पर रीडिंग्स हो रही है तो इसका मतलब वो जो आप डाइवोड है साथ हो यहाँ पर उक्के हो बट दोस्तो उससे बल हमके आप एको चीज चेक करना पड होंगे इसका मासफट रहता है जो कि 765 नंबर का है यह आप देख पार होंगे आपको दिख रहा होंगो सायद 765 नंबर का जो कि आपको हर power supply में देखने को मिल जाएंगा चाहेगो SMD में हो यह नौन SMD में हो तो दोस्तो हमको सबसे पहले इसको चेक करना पड़ेंगा कि य अगरे short होंगा तो हमको यह आपर modular को यूश करना पड़ेंगा आपको जब भी यह short होता हो तो यह IC रहती है वाली जो कि हमारी SMPS स्विचिंग की IC रहती है जो कि इसको पल्स से देती है हमारी रीडिंग आके गाया भूरी आप दे सकती हूँ तो जमरे gate वाली पीन है यहाँ पर रीडिंग आके गाया भूरी है बट दूसका middle वाले से तीस्रा वाला यह आपर full-sort है पर कि प्लटाने पे भी यहां पर सोर्टिंस दिखारीं आप दे सकते हो तो अम इसको निकालता हो निकालने केपा दोस्त आको बताता हों एक यह दोस्तों बताते हो आपको में पॉअट में पॉइंट वन बैंट्ट याइंट में यहांज आ है अन्ये प्धू यहriver करने जंप पर समख एक लंग की सप्लाई का जो यह निगेटव की रहती है जो निगेटव व्ल्रा के पिस्प्यट्र का यहाँ से जंप पर जाता है मास्फ्ट की तीसरी पिन पर जो कि महां लेद्ट यहां ब्लॉड पर से रन करती है तो मैंने ऐसे मासफेट को निकाल दिया हूं यह हमारा मासफेट तो सबसे बहुत को चेक करते हैं भाहर के भाहर कि यह सौट है कि नहीं है कंफर्म करने के लिए कभी-कभी ऐसा होता है कि हम इसको तो निकाल देते बड़ बादने वाल में सलता है कि हमरे सौटिं फुल सॉट है एंड आप हम इसको भी आपर चेक कर लेते हैं एक पर रेजिस्टेंस को तो यहाँ पर रीडिंग्स हो रही है जो कि आपर गलत दिखा रही है मैं को बता लेता हूं इस्टाप को रेजिस्टेंस रहते है जो कि हमारे मार्शवट की तीसरी पिन पर जाते है वह को भी रेजिस्टेंस में इस्टाप पर सिल्वर यहाँ पर कलर देखने को मिल जाता है तो समझ जा उसको जो वैल्यू पॉइंट में रहती है यह कोम से भी कम यहाने इतरा से जंपर है समझ लो यह तो दोस्तों यहाँ पर रीडिंग्स हो रही है 1200 तो इसका मतलब रेजिस् केस्टाइटर को कि समें कुछ शॉटिंग दिखा तूह रही है तो मिल चक करता हूं तो यहाँ पर डेख पारें आप रीडिंग्स हो कि ऐसे सकतो हो रही है जूकर इससे पहले आपर 7 कुछ हो रही थी है आपकर 700 के करीब आज जिसे पल्टाऊं गोंकर रेडिंग्स हो के ग दिखाएंगी पल्ट आने पर रीडिंग आएंगी बटो तुरंद गायब हो जाएंगी अगर असा होता है तो आपका कैफिटेटर ना पर उक्के है जो कि पॉसाबल में कोई भी सौर्टिंग नहीं है तो अमने आपको सिखाता हूं कि आप कैसे स्टैप के डाइवोड को चेक कर सकते हो कि झो हमरा डाइवोड है यह आपर अक्डै कि नहीं है बहुत ही सिंहेत दो版 है जो इसकते हमलों मालूम कभलने हैं कि इसका positive नेगैटिव कुन स्था यह हम्रव नेगैटिव वाल अलीरा है विकॉस यह हमरी SEC का रहती है और यहाग पीछे के श्टार्टिंग जन Сам मेरेいきटर में जाता है वह से आगी सप्लाई पर जाता है तो सब सब्सक्राबल में मालव में कि यह हम आप निगेटीव आला है तो दोस्तों क्या मीडियर में किया होता है आप निगेुल ठीके ना तो यह आपके से वैसे सो होना चाहिए आले इसी की सप्लाई में यहां पर देख पारूंगे 386-87 ओके तो आम मैं आप पर रखता हूं नेगेटिव आले में और यह है तो हमारा कैफिटर का है पुजैटिव निकेटिव तो इसमें हमने चेक कर चुक है कि कोई भी स्टिंग नहीं है अलगरहा नंबर के यहां पर आते है तो डेक पार हमिंगे स्टार्टिंग हम wonderful यह देख म करता हूं छेक लुट सुए ना बहुत ही सिंपल है यह हमारा positive वाला है पहला वाला तो इस पर रखुँगो negative वाली प्रॉप को यहाँ पर चेक करता हूँ 390 ओके यहाँ पर check करता हूँ 390 80 ओके यहाँ चेक करता हूँ तो दोस्तो इतना होने के बाद आम मैं करता हूं इसको चालू चालू करना के बाद देखते हूं कि इसमें कुछ sorting तो नहीं है अगर इसमें कुछ sorting होंगी तो जो हमारा स्रीज है वह यहापर गलो हो जाएंगा अगर स्रीज नहीं होने वाला है यहापर 300 आना चाहिए DC का जाएंगर नहीं आरी होंगी तो हम यहापर मॉडुल की जूश करना पढ़ेंगा अब मॉडुल की जूश करना है वह मैं आगे बता दूँगा इसका प्लग आप देख पार होंगे एंड इसको मैं लगा आता हूं सबसे पहले सिरीज पर यहाप लगा दे हमने इसका यहाप पर यहाप और करन्ट आनना चैयर्ली हो चुका है आप दे सकते हो मैं ध्यशका दिछा इता हूं म Completely में के तोलρ में 265 वल्ल ह Mini不錯 इसको मतलब हाओ यहां पर चार्ज हो रहे हैं इसको चक कर लेते हैं यहां पर यहां पर रिडिंग्स हो रही है तो इसका मतलब दोस्तो जह हमारा प्राइमरी सेक्शन है यहां तक करन्ट आना चार्ज हो चुक है आप देशकते हो तो दोस्तो इतना आप लोगों सब सबस्वेद कर लेना है अगर इसके पाद दोस्तो हम आगे बढ़ेंगे एड़ दोस्तो जब आप supply को रिप्पर करते हो तो आप लोगों सब सबसे पर को स्रीज सीमें लगाना पड़ेंगा विकॉस सीरीज में को सॉर्टिंग हो जाती है आपके हाथ से तो कोई आइटम आपा खराब नहीं होगा इसके बाद दोस्तो हम लोग को चेक करना पड़ेंगा जो मास्वेट की जो गेट की पीन है पहली वाली इस पे पल्स आ रहे कि नहीं आ रहे है अब दोस्तों पल्स क्या होते है तो महलगा सहां पर उल्टेज आता है जो कि हमारा ग्राउंड का है तो हम यहां पर रख देंगे विकॉज में रेजिश्ट्रों का भी निकाल दीए ठीक है ना यहां पर उल्टेज आ रहा आप जैसकते हो ठीक ना तो दोस्तों यह ट्रांस्वर्मर की आली पिन पर गया है तो यहां पर वैंडिंग होके यहां से आ पहले के नहीं आ रहा है तो यहां पर देख पार होंगे मिल्टीवीटर में दो आरा है एक आरा है दो आरा है एक आरा यहां आरा हूँ अगर देख पार होंगे आपके मल्टी मिटर में तो दोस्तों आप लोग समझ जाओ जो उसकी गेट की पीन में पल्स आ रही है तो आप लोग यहाँ पर दूसरे मास्फिट को लगा सकते हो इस टैक की मास्फिट को जैसे आप इसको लगाऊंगे तो जो आपका पाउस अपलाई है वह यहाँ पर चाल वाले मोडलों को लगाने वाला हूं जो कि पासर चोबशोट का मोडूलर है जो कि आपको कोई भी इलेट्रोनिक मार्केट में इजीली अवैलेबल हो जाएंगा और हाँ दोस्तों मैंने बहुत सरी पालर की जो बहुत प्लार रहती उसमें सम्में स्टैप की मोडलों को लग पूटल चार वायर दी हुए तो दोस्तों इसकी वाइरिंग कैसे करना है मैं आपको एक बास सिखा दूँगा डिटेल में तो आपके पास कोई भी पावर सप्ले आ जाए इस टाइप की या बड़ी वर्या कोई भी पावर सप्ले आ जाए चाए वह लेडी खी पावर सप्ल आईब जो ब्लैक वाला वायर है यह मारा ग्राउंण क कला आता है और निगेटिव वाला रैड वाला हमारा क टरीक्ट Zoo तो दोस्तों इसको जो निगेटिव वाला वो जाए पर हमारे के निगेटिव वाले हिंए यहाँ पर आप्ड़ारी वायरिंग कर रहा हुं आपको कि तो दोस्तों तो दोन वाला आप देख पार ओंगे यलो वाला कर ला एंद जो बिल्वुवाला कर ला था हमेरा नेगेत कुद तो यल्लोवाल को में किंदैंसर के पुझान पón पर स्वय ग्राउडर कर दूंगा अरले में defending यग्राउडर कर सकते हो एदर वाला है हमारा ग्राउंड है जो कि एक ट्रेक यहां पड़ गई है ब्लू वाले पर तो दोस्तो हमारा वाइरिंग आपको दिखाने के लिए मैं बाद में इसको कर दूंगा तो दोस्तो इतना होने के बाद अब मैं आपको क्या करने वालू हूँ मैं से कप्लर को डिस्कनेट करूँगा है यहाँ पर देख पारोंगे यहाँ रॉक्लर को डिखर आए वाला फसके के नहीं देख पार मैं को dot यह आप दिख रहा है तो मेरा एक नमर पर नहीं वाली तो एक और दूख हमको disconnect करना पड़ेंगा आप चाहतो यहां से भी disconnect कर सकते हो को दिख्यत की बात नी एंड तो पर दिखाल दिया इसके बाद दोस्तों हमको यहां पर voltage को set करना पड़ेंगा आप set कैसे करना है यहां पर आपको प्रिश्ट देखने को मिल जाता है यह वाला जो प्रिश्ट आप देख पार होंगे हम जित्ते सोग घुमाएंगे उतना हमारा voltage काम या ज्यादा होंगा इसके त्यांने आप ऊट्पूट चालु क्य है आप देख पार होंगे आपको दिखाता हूँ यह देख पार होंगे आप देखोंगे इन्दिकेटर चाली हो सकते हो इब देख रहा O पर इंडिकेटर तो इसका मतलब जो मारा आउट्पूट हो यहां पर आना चाल हो चुक है बट कितना आउट्पूट आ रहा है वह हमको सेड करना पड़ेंगा हमको कितना ओल्ट चाहिए 24 हमको चाहिए तो यहां आप आप देख पार होंगे 16.21 पर दोस्तो हमको इसको बढ़ाना पड़ेंगा यहां से कम होंगा तो आप लोगो 24 हमको रखना पड़ेंगा इतने में तो इतने में साइध आप 24 आ जाएंगा या जितना भी आए आपको दिखत के बाद नहीं तो आप हम इसको चेक करते एक बार में करतों से चालू आप ह इतने देख पार हम यहां पर 26 हो चुका आप दे सकते हो तो दोस्तो हमको से प्रिशुट के आप थोड़ा कम करना पड़ेंगा थोड़ा कम कर देता हूं यहां से इसको हलो कासा 23 आप रहेंगा तो भी कोई दिखत की बास नहीं तो मनसो कम कर दिया दन आम इसको आपी हुच का तो इसका मतलब हो दोस्तो जो में सप्लाई हो यहां पर रहें हो चुकी बहुत ही असाणी सी 23.9 र्ट हैं यहां पर बन चुकी है तो हमको सामने यहां पर लगातों अपने par light को देख पारहूंगि सॉकित है हमारे motherboard का तो मुसको यहां पर लगाता हूं इस तरीके से तो अब मैं आपको सामने को चालू करता हूं ठीक है ना तो यहां पर आप देख पार होंगे चालू करता हूं देख पार होंगे इस तरीके से दूर ले रहा है चालू हो चुग आप दे सकते हूं तो दोस्तों यह है इसकी पर्मनेंट वाईरिंग आप देख पा होगे और इसते पहलो जो मैं आपको वाईरिंग आप दिखाया था वो सिब टेम्पोरी वाईरिंग थी बट टेम्पोराइव थी शिब आपको सिखाने के लिए कि सवाय कहा पर जाता है और आपको प्रापर एकस्प्लेइन भी कर सकू तो दोस्तों यसकी पर्मनेंट वयरिंग है आप लोसको वयरिंग समझ में आगये होंगी तो मैंने इसको पुरा आपने थिक कर दिया को तो कैसे थिक किया हो आपको बताएता हो वहोता प्रस्पट के मिड़िलवाले पी दोस्तों मि 것도 मैं चाहली नौनीये प्रस्टस्त की wish के अंदर डाल दिया कर दिया ऐन दोस्तों जम्मारा ब्ल्क वाला वाययर इस को मैं मेरा पर एक खोला हमाएजिस्टन अब देख पारूणे या से आंप से आप ए हिट स्विंग के साथ एंड आप बीच का गैप देख पारे होंगे जो हमारा मोडलों का PC भी है वो इसकी बॉड के साथ बिल्फुल भी टच नहीं होने वाला और अगर को सेफटी चाहिए तो आप बीच में कोई खड़े को डाल सकते हो या आप डबल टेप भी आप डाल सकते हो तो मैंने आप पर पाउज सब्संक्राइश को कंप्रीट कर दिया ओं मैंने मदरवरत को लगा दिया हों फैन को लगा दिया हों और हमएं करथ बहुत को तो अगर मैं पर देख पार हूंगे आप 22.50 हो रहा है तो इसका मतला हुआ जो हमारा light का load है एंड जो हमारा fan का load है दोन लोट के करण क्या हो रहा है जो हमारा voltage हो यह आपर drop हो रहा है इसको मैं 24 वोट में set करका था बड़ जैसी load पड़ा light और fan का तो जो हमारा voltage हो ड्रॉट आपको 22 वोट हो चुका है तो हमको चालूई कंडिशन में इसके प्रिशोट को बढ़ाना पड़ेंगा तो मैं आपर चालूई कंडिशन में 24 वोट में set कर दिया हूं तो दोस्तों जो हमारा proper voltage है 24 वो हमारे mother वोट को मिलेंगा और mother वोट प्रॉपर 24 वोट हमारे पारलेट है वो मैं आपको दिखा जेता हूं और repair होने के बाद मैं आपको दिखाता हूं तो इसको मैं लगाता हूं direct और यहां पर चालूई हो चुके आप देशकते हो तो आमने आपको बताता हूं कि जो में पर दुसरी वाली पारलाइट की जो power supply है उसमें क्या-क्या फार्ट है औ आपको किस्टाइब के यहां पर देखने को मिल जाता है तो दोस्तों बीच वाली हमाँ दूनों AC के रहती है और स्टार्टिंग और लास्ट के आपको बजर के आवाद भी सुन पा रहे होंगे तो दोस्तों हम इसको निकालता हूं और आपको बताता हूं तो मैं इसको वतल्ड बंबगर डाल सकते बट वह एननों एีकला डेन ऑफिछोट यहां अपको ऑपघा चाथ हो जाएनगा है तो हम इसको लगाता हूं सिरेज में पर जंपर कर दिये तो यह है हमारी तीसरी गोडर की पाउस अप्लाई अंड यहाँ पर आप देख पार ओंगे दोरा चुर्णा हो यहाँ पर फूला हुआ है तो दोस्तों मैंने आप़ा capitalist को चेंज कर दिया मने फूज को आपर जंपर कर दिया एंद जो मेरा डाइवड है यह वाला यह भी आपर ऊक्ति है तो दोस्तों मैंने आप़ तीन चीज चेंज किया हूँ zeniu मोटलिक है से मिन पुराना हम का पूरा देख सकते हैं आप तो चले करके सब आप चालु देखते हैं कि आपर मोड़ियर है ने कर तो यहां पर अब भी और करता कि नहीं करता तो यहां पर देख पने हिब यहां इंडिगर चल्डिक्त चुकता था जोपना वीकिटर आप हडि कि नी होता एंड जो बर लाइट है वह हापा चार्ली होता है कि नी होता तो मैंने आप टूटल तीन आडम को चेंज कर दिया डाइवोड को फ्यूज को और कैफिटर को एंड जो बर मॉडुलर था हो यहाप पर उक्के है था जिसको मैंने पिछले साले आप पर रिपेर किया तो दोस्तों आपर आप देख पारूंगे हमारे पारलाट आपर चाल्ड हो चुकी है तो बस आज की वीडियो में इतने बताना था कि आप कैसे पारलाट की पाउस अपलाई को रिपार कर सकते हो तो दोस्तों वीडियो को लाइक कर देना दो सबस्क्राइब चाना ताकि बसी आपर दातरोंगे सुगैस मिलते हैं कि वीडियो में